गुरु गोबिंद सिंह सोलह सौ छियासठ सत्रह सौ आठ सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे। वह न केवल एक आध्यात्मिक नेता थे बल्कि एक योद्धा और कवि भी थे। उनका जीवन और शिक्षाएं दुनिया भर के लाखों लोगों को प्रेरित करती हैं, खासकर भारत और पाकिस्तान में। प्रारंभिक जीवन। गुरु गोबिंद सिंह का जन्म 22 दिसंबर 1666 को पटना, बिहार, भारत में नौवें सिख गुरु, गुरु तेग बहादुर और माता गुजरी के यहाँ हुआ था। उनका जन्म का नाम गोबिंद राय था। जब वह केवल नौ वर्ष के थे, तब उनके पिता को मुगल सम्राट औरंगजेब ने इस्लाम में परिवर्तित होने से इनकार करने के लिए मार डाला था। इस घटना का युवा गोबिंद राय पर गहरा प्रभाव पड़ा, जिन्होंने बाद में लोगों के अपने धर्म का पालन करने के अधिकारों की रक्षा के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया। नेतृत्व। गोबिंद राय अपने पिता की मृत्यु के बाद नौ वर्ष की आयु में सिखों के दसवें गुरु बने। उन्होंने अपनी औपचारिक शिक्षा अपनी मां और कई सिख विद्वानों से प्राप्त की। उन्होंने मार्शल आर्ट भी सीखा और तलवारबाजी, तीरंदाजी और घुड़सवारी में विशेषज्ञ बन गए। सोलह सौ निन्यानवे में गुरु गोबिंद सिंह ने खालसा की स्थापना की, जो सिखों का एक समुदाय था, जो एक सख्त आचार संहिता का पालन करते थे और उत्पीड़न और अन्याय से लड़ने के लिए प्रतिबद्ध थे। खालसा की स्थापना बैसाखी के दिन हुई थी, जिसे हर साल एक प्रमुख सिख त्योहार के रूप में मनाया जाता है। गुरु गोबिंद सिंह की शिक्षाओं ने सभी लोगों की समानता पर जोर दिया, चाहे उनकी जाति या सामाजिक स्थिति कुछ भी हो। उनका मानना था कि हर किसी में संत या योद्धा बनने की क्षमता होती है और उन्होंने अपने अनुयायियों को अपनी आध्यात्मिक और शारीरिक क्षमताओं को विकसित करने के लिए प्रोत्साहित किया। योद्धा। गुरु गोबिंद सिंह एक भयंकर योद्धा थे जिन्होंने मुगल साम्राज्य और अन्य दमनकारी शासकों के खिलाफ कई लड़ाइयों का नेतृत्व किया। उनका मानना था कि उनके विश्वास और उनके अधिकारों की रक्षा करना प्रत्येक सिख का कर्तव्य था। उन्होंने आत्मरक्षा के लिए और कमजोरों और शोषितों की सुरक्षा के लिए हथियारों के इस्तेमाल को भी बढ़ावा दिया। कवि। गुरु गोबिंद सिंह एक विपुल कवि भी थे जिन्होंने पंजाबी और ब्रजभाषा में कई रचनाएं लिखी। उनका सबसे प्रसिद्ध काम दशम ग्रंथ है, जो भजनों और कविताओं का एक संग्रह है जिसमें जाप साहिब, अकाल उस्ताद और चंडी चरित्र शामिल हैं। परंपरा। गुरु गोबिंद सिंह की विरासत दुनिया भर के लाखों लोगों को प्रेरित करती है। समानता, न्याय और स्वतंत्रता की उनकी शिक्षाएं आज भी दुनिया में प्रासंगिक हैं। उनका जीवन और साहस और निस्वार्थता का उनका उदाहरण लोगों को उत्पीड़न के खिलाफ खड़े होने और अपने अधिकारों के लिए लड़ने के लिए प्रेरित करता है। अंत में, गुरु गोबिंद सिंह एक आध्यात्मिक नेता, एक योद्धा और एक कवि थे जिनकी शिक्षाएं आज भी दुनिया भर के लोगों को प्रेरित करती हैं। उनका जीवन और विरासत विश्वास, साहस और निस्वार्थता की शक्ति का एक वसीयतनामा है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। गुरु गोबिंद सिंह।